हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम ये हमारा अरबी का पत्ता है, arbi ke patte ki sabji बनाने जा रहे हैं। तो गाइस आप लोगों ने बहुत रिक्वेस्ट किया था कि हम arbi ke patte ki sabji आप लोग की रेसिपी आप लोग को हम दें। तो ये बहुत ही छोटा पत्ता है गाइस, आप आपके पास मार्केट में अगर बड़ा बड़ा पत्ता मिलता है तो कोई दिक्कत नहीं है। ये हमारे घर का पत्ता है तो अभी छोटा छोटा था इस तो हमने इसी को तोड़ लिया है। तो ये देखिए, ये हमारे पत्ते ना ज़्यादा बड़े बड़े नहीं हुए हैं, छोटा ही पत्ता है। तो चलिए हम कोई बात नहीं, इसी का बनाते हैं, ये भी बहुत अच्छा बनता है और बहुत ही आराम से बनेगा। तो पहले हम इसके लिए इसको साइड कर देते हैं और ये हमारा बेसन है। तो बेसन को हम, ये बेसन है और बेसन में हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम मसाला तैयार कर लेते हैं गाइस, तो इसे भी हम साइड कर देते हैं। तो मसालों में हम देखिए ये आ, हम एक चम्मच जीरा है और छोटा चम्मच से एक चम्मच ब्लैक पेपर है, तो इसे हम डाल दे रहे हैं। और इसी में हम ये सरसों डालेंगे। तो सरसों आप चाहे जो भी डालिए, मस्टर्ड सीड, तो ये हमने बड़ा चम्मच से एक चम्मच मस्टर्ड सीड डाल दिया। अब हम इसमें लहसुन डालेंगे। तो ये है लहसुन, तो लहसुन को भी हम ऐड कर देते हैं। तो अभी हम इसमें ये हल्दी का पाउडर ऐड करेंगे। तो हल्दी का पाउडर मसाला आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से रखिएगा गाइस, जितना आपका पत्ता है, जितना पीस आपका पत्ता बनेगा उसी हिसाब से हम मसाला भी तैयार करेंगे। तो हमारे पास पत्ता थोड़ा ही है, ज़्यादा नहीं है, तो लगभग दो से तीन पीस बनेगा। तो हम ये मसाला तैयार कर रहे हैं। तो इसके बाद हम इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आप तीखा पसंद करती हैं तो आप मिर्ची डाल लीजिएगा। तो ये हम तीन आ, हमारा चार और ये एक पाँच पीस हमने मिर्ची डाल दिया। अब हम इसमें अदरक डाल रहे हैं। तो गाइज़ ये अदरक है, तो इसे भी हम इसमें डाल रहे हैं। अब हम इसका पेस्ट तैयार करेंगे, लेकिन ये बहुत ही बारीक पेस्ट हम तैयार करेंगे। उसके बाद इसमें से हम लगभग तीन चार चम्मच इसका हम पेस्ट निकाल लेंगे। तो आप अपना देख लीजिएगा, जितना हमको मसाला बेसन जब हम मिक्स करेंगे तो उसमें हमको एक दो चम्मच चाहिए होगा। तो हम बस इसमें से हम आप देख लीजिएगा कि आपको कितना, आपका कितना बेसन का क्वांटिटी है क्या है, तो उस हिसाब से हम अपना तीन चम्मच छोटा चम्मच से हम या बड़ा चम्मच से कहें तो दो चम्मच हम मसाला निकालेंगे। और उसके बाद हम ये जो हमारा प्याज है वो प्याज डाल करके हम बारीक सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये हमारा बड़ा साइज़ का एक प्याज था, तो इसे भी हमने छील करके काट लिया है। तो बस इतना ध्यान रखना है गाइस कि इसमें से हम पहले दो चम्मच मसाला निकालेंगे, फिर प्याज इसमें डाल करके और बारीक सा पेस्ट तैयार करेंगे। तो चलिए हम पहले मसाला पीस लेते हैं।
तो गाइस ये हमने मसाला पीस करके रेडी कर लिया है। ये देखिए एकदम बारीक सा पेस्ट हमने बनाया है। लेकिन गाइस हमने इसमें ना मसाला जो हम बोले थे कि हम निकालेंगे तो हमने नहीं निकाला। उसके बाद डायरेक्ट हमने इसमें प्याज डाल करके पेस्ट तैयार कर लिया। तो हमारे पास हमें अभी याद आया कि हमारे पास अदरक और लहसुन का पेस्ट है, तो हम उसी को बेसन में डालेंगे। तो ये हमने मसाला सभी को पीस करके रेडी कर लिया। तो अब हम अपना बेसन की तैयारी कर लेते हैं। तो गाइज ये हमारा बेसन है। हम इस बेसन में एक चम्मच हल्दी डालेंगे। तो इसमें हम एक चम्मच हल्दी डाल देते हैं। तो ये हमारा हल्दी हो गया। तो गाइज आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल लीजिएगा। तो हम थोड़ा ही नमक अभी इसमें डालेंगे, इसलिए कि हम ग्रेवी में भी नमक हमारा जाएगा। तो बस हम छोटा चम्मच से नमक हमने डाल दिया है। इसके बाद हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। तो ये हमारा एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट है। तो ये हम इसमें मिक्स कर दिए। अब हम इसमें इमली का पल्प डालेंगे। तो गाइज़ ये हमारा इमली का पल्प है। तो दो तीन चम्मच जितना हम इसमें इमली का पल्प डालेंगे। गाइज़ आप इसको स्किप नहीं कर सकते हैं, नहीं तो जो हमारा अरबी का पत्ता होता है ना, कोई कोई पत्ता जो है वो थोड़ा सा खाने के बाद मुंह में खुजली करता है, थोड़ा सा उसका पत्ता में थोड़ा सा खुजली होता है। तो इस वजह से हम इसमें इमली का पल्प ज़रूर डालेंगे। तो थोड़ा सा हमने इसमें डाल दिया है और थोड़ा सा हम ग्रेवी में ही डालेंगे। तो अगर दो तीन चम्मच जितना ग्रेवी के लिए भी हम रख लेंगे। इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पहले हम पूरा पानी नहीं डालेंगे, धीरे धीरे करके ही हम इसमें पानी डालेंगे और इसे हम अच्छा सा पेस्ट, एकदम चिकना पेस्ट इसका हम तैयार करेंगे। तो इसमें और पानी जाएगा। तो पहले थोड़ा थोड़ा ही और एकदम से चिकना पेस्ट हमें तैयार करना है। तो गाइज ये हमने पेस्ट बना करके तैयार कर लिया है। तो देखिए ये हमारा ना ज़्यादा मोटा है और ना ही पतला है। तो हमें इतना पेस्ट चाहिए गाढ़ा कि हम आराम से पत्ते के ऊपर फैला सके। तो इसलिए हमें थोड़ा सा गाढ़ा ही पेस्ट चाहिए होगा। तो चलिए अब हम पत्ते पर फैला लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह का पत्ता है हमारा, इतना सबसे बड़ा पत्ता हमारा यही है। तो ये जो पीछे का जो ये भाग है इसे हम इस तरह से कट करेंगे। तो आराम से कट करेंगे और इसे साइड कर देंगे। तो ये हमने एक काट लिया। तो ये देखिए इसी तरह से हम सभी को काट करके तैयार कर लेंगे। तो गाइज अब हम इस पर बेसन जो हमने पेस्ट बना करके तैयार किया है उसे हम ऐसे फैलाएंगे। तो पहले इस तरह से फैला लेंगे नीचे का भाग को, फिर धीरे धीरे इसके ऊपर हम सभी पत्ते को बिछाते जाएंगे और इसी तरह से हम बेसन को लगाएंगे अच्छे से। तो हम पहले इस पर लगा लेते हैं।
तो अब इसके ऊपर हम ये दूसरा पत्ता, तो पहले देख लेंगे कि हमारा साइज़ का पत्ता कितना है। तो बड़ा छोटा भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पहले हम इतना ऐसे इस तरह से हम साइज़ से लगा लेंगे। तो इस पर भी हम लगा लेते हैं। तो गाइज़ ये हमारा छोटा सा पत्ता है, तो छोटा सा पत्ता है तो हम इसे यहाँ पे लगाएंगे और इस पर हम इस तरह से बिछाते हैं। तो छोटा बड़ा जैसा भी पत्ता है हम सबको इसमें लगा देंगे। तो एक साइज़ का पत्ता तो जल्दी नहीं मिलता है, लेकिन अगर आपको मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन हमारा घर का था तो छोटा बड़ा सब चलेगा। तो इस तरह से हम देखिए इधर छोटा लगा दिए, अब यहाँ पे हम इससे छोटा को सेट कर देते हैं ताकि हमारा पूरा बराबर में आए। अब हम इसे इतना छोटा हमारा है इसको हम नीचे सेट करेंगे। तो इसे हम थोड़ा सा और ऊपर कर लेते हैं, ये देखिए इस तरह से, और इसे भी हम यहाँ लगा लेंगे। तो इस तरह से हम फिर लगा लेते हैं। तो गाइज ये हमने अच्छे से सभी में लपेट लिया है। तो इसमें हमें पूरा बारह पत्ता देना पड़ा था। तो अब इसे हम रोल कर लेते हैं। तो इस तरह से एकदम टाइट से, लेकिन इतना टाइट करेंगे गाइस कि हमारा पत्ता फटे ना, नहीं तो बहुत ज़्यादा अगर टाइट करेंगे तो पत्ता फट सकता है। तो इसलिए हम देखिए बहुत ही आराम से लेकिन बराबर से करेंगे। तो ये दोनों हाथों की सहायता से ही हम इसे रोल कर पाएंगे। तो ये देखिए, और बेसन भी हम बहुत अच्छे से डालेंगे इसमें। इस तरह से हम सभी को बराबर कर लेंगे, फिर इसको फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा मोटा, आप चाहें जितना मोटा कर सकते हैं, पतला कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो हमने इसे थोड़ा मोटा किया है। मोटा करने से ना बहुत अच्छा लगता है इसका टेस्ट। तो ये हमारा सब हमने इसमें देखिए डाल दिए। अब हम इसको धागा से बांध लेते हैं ताकि ये हमारा जो हम पानी में इसको डालेंगे तो ये हमारा खुले ना। तो इस तरह से धागा पकड़ेंगे और इसे हम बस इस तरह से लपेटेंगे। ये देखिए इस तरह से, और इसे बांधना नहीं है, बस ये बस इस तरह से आप कर दीजिएगा। ये देखिए चिपक गया, और इस तरह दूर दूर से ही हम इसे बांध देंगे। तो ये देखिए हो गया। इसे हम काट लेते हैं। तो बस जो बचा वो हम इसी में लपेट देंगे। हो गया, ये हमारा एक रोल बन करके तैयार हो गया। अब हम इसी तरह से जितना हमारे पास है सभी को हम बना लेंगे। तो गाइज हमने ये हमारा जो पत्ता था हमारे पास, तो ये दो पीस हमारा बन के रेडी हुआ है। और ये हमने पानी को गर्म कर लिया है। पानी में देखिए बहुत ही अच्छे से उबाल आना चाहिए, तो हमारा पानी बहुत अच्छे से उबल रहा है। और इसमें हम इतना पानी डालेंगे कि हमारा जो पत्ता है वो आराम से डूब जाए। तो ये देखिए इस तरह से हम इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से डूब गया। और इसी तरह से हम इसे भी डाल देंगे। ये देखिए तो इसमें हम लगभग तीन चार मिनट इसे हम उबलने देंगे अच्छे से, वो भी फुल फ्लेम पे। अगर मीडियम फ्लेम पे कर देंगे तो हमारा जो पानी में उबाल है वो बंद हो जाएगा और जो हमारा बेसन है वो धीरे धीरे पूरा खुलना चालू हो जाएगा। इसलिए फुल फ्लेम पे हम अभी इसे उबलने देंगे लगभग दो मिनट, फिर मीडियम फ्लेम पे हम इसे दो मिनट उबालेंगे। तो पूरा हम चार मिनट इसे उबालेंगे, इसके बाद ये हमारा बिल्कुल पक करके रेडी हो जाएगा। तो चलिए हम इसे अभी उबलने देते हैं। तो गाइस जब हम इसे चेक कर लेते हैं कि ये हमारा पका है या नहीं, तो पहले हम अपना फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे, उसके बाद इसे हम चेक करेंगे। तो देखिए लगभग ये पक चुका है। तो इसे हम बस थोड़ा सा इस तरह से पलट देंगे ताकि जो नीचे की साइड हो, ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये पक गया है। तो गाइस इसे हम थोड़ा सा और लगभग एक मिनट और इसे पकने देंगे। तो हम अपना फ्लेम को फुल कर देंगे और एक मिनट इसे हम और पकने देंगे, उसके बाद इसे हम निकालेंगे। तो गाइस ये हमारा बिल्कुल पक करके रेडी हो गया है। अब हम इसे निकालते हैं। तो इस तरह का आपके पास अगर छन्नी होगा तो ठीक है, नहीं तो कोई भी प्लेट में आप निकाल लीजिएगा। तो इसे हम निकाल करके इस तरह से इस पर रख देंगे ताकि जो इसका एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। तो हम दोनों को इसी तरह से निकाल लेते हैं। ये देखिए निकाल करके और इसके ऊपर हम इसे थोड़े देर के लिए छोड़ देते हैं ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो इसके अंदर चला जाए। और उसके बाद हम इसे निकाल करके ठंडे में यानी पंखा के नीचे रख देंगे। तो ये बिल्कुल एकदम ठंडा होकर के जम करके पूरी तरह से सेट हो जाएगा। उसके बाद हम इसका पीस बनाएंगे। तो पहले इसे हम बिल्कुल ठंडा होने देते हैं ताकि जो इसके अंदर थोड़ा बहुत भी और कोई कसर रह गया है तो वो बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। तो इसे हम अभी छोड़ देते हैं। उसके बाद इसे हम दो मिनट के बाद पंखे के नीचे रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो गाइज ये हमने तेल को गरम कर लिया है और वो जो हमारा पत्ता जो है वो ठंडा होने के बाद इसे हमने पीस पीस में कट कर लिया। देखिए कितना अच्छा से हमारा ये सेट हो गया है। तो आप इतना, आपको जितना मर्जी होगा, जितना मोटा पतला आप उस हिसाब से इसे कट कर लीजिएगा। और धागा जो हमने इसमें बांध के रखा था वो आराम से खुल जाता है, तो उसे खोल करके और इसे हम पीस पीस काट लेंगे। उसके बाद ये हम तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक एक पीस करके हम इसे छानेंगे। तो पहले हम देख लेते हैं कि हमारा तेल कितना गरम है। तो तेल हमारा अच्छा गरम है। अब हम इसमें ये डालेंगे। तो देख लेते हैं एक बार में कितना आता है मेरा, उस हिसाब से हम डाल लेंगे। और गाइस अगर एक बार ये अच्छे से सेट हो जाएगा ना तो फिर ये टूटता नहीं है। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा कि ये पूरे अच्छे से ठंडा हो जाए फिर आप काटिएगा इसको। तो बस अब हम ये हो गया हमारा। अब इतना हम इसको पहले तल के निकाल लेंगे, फिर हम इसे दोबारा इसको पलटेंगे।
थोड़ा देर के बाद हम इसे लगभग दो मिनट के बाद इसे हम ऐसे हिला देंगे। तो हम आ, पहले हम इसे पूरे अच्छे से तेल को हीट कर लेंगे तभी हम डालेंगे, नहीं तो अगर हमारा तेल अच्छा गर्म नहीं रहेगा तो ये जो है वो खुलने का डर है। तो इस तरह से हम सभी को अच्छे से हिला लिए। अब हम इसे थोड़ा सा और सेक लेते हैं। तो अब हम इसे पलट लेंगे। तो देखते हैं पलट करके नीचे सिका है कि नहीं। तो देखिए हमारा नीचे भी बहुत अच्छे से सिक गया है। तो इसे हम इसी तरह से पलट पलट करके सभी को तेल में सेक लेंगे। तो गाइस तेल और मसाला आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। आप चाहें तो इसे और भी कम तेल में भी तल सकते हैं। तो थोड़ा सा हम ज़्यादा तेल में तल रहे हैं इसलिए कि हम अभी आ, मतलब थोड़ा सा अभी हम बनाएंगे, बाकी को हम रख देंगे। तो इसे आप इस तरह से आप एक बार तल करके रख लीजिए और इसे आप पूरे सप्ताह भर खा सकते हैं। तो ये तला हुआ भी बहुत अच्छा लगता है और ग्रेवी में जाने के बाद तो खैर इसका बात ही नहीं है, बहुत ही टेस्टी हो जाता है ग्रेवी से। लेकिन तला हुआ भी ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तो थोड़ा सा हम इसे और तल लेते हैं अच्छे से। तो गाइज ये हमारा सिक करके रेडी हो गया है। तो हमने उलट पलट करके इसे अच्छे से सेक लिया है। तो बस इसी तरह से हमें सभी को तल करके निकाल लेना है। तो उलट पलट करके आप इसे अच्छे से सेक लीजिएगा ताकि ये अंदर तक बहुत अच्छे से सभी पक जाए। तो ये हमारा हो गया है। इसी तरह से हम सभी को तल करके निकालेंगे। तो गाइज़ ये हमने सभी को तल करके निकाल लिया है। तब हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो ग्रेवी में हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे। तो खड़े मसालों में हम थोड़ा सा ये छोटा चम्मच से एक चम्मच ये जीरा डालेंगे। गाइस अगर आपका तेल कम हो गया है तो थोड़ा सा इसमें और आप डाल सकते हैं, लेकिन तेल मेरा सही है तो हम इसी में डाल दे रहे हैं। और ये इसके बाद हम दो तीन ये लाल मिर्च डाल देंगे और दो तीन तेज़पत्ता। तो ये हमारे खड़े मसाले हो गए। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा इसे हम तड़कने देते हैं। फिर इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। तो प्याज हमने छोटा साइज़ का एक रखा है और इसे बहुत ही बारीक हमने काटा है। तो इसे बस थोड़ा सा इसे और हम भून लेते हैं। तो ये लीजिए हमारा खड़े मसाले भी थोड़े से भुन गए। इसके बाद ये हमारा प्याज है, तो इसी में हम ये प्याज भी डाल देते हैं और इसे भी हम अच्छे से भुनेंगे। तो गाइज ये हमारा जो प्याज है वो हल्का भुन गया है। हमें प्याज को जलाना नहीं है, बस थोड़ा भुनना है। उसके बाद जो हमने मसाला तैयार करके रखा था उसे हम इसमें डालेंगे। तो ये हम मसाला डाल दे रहे हैं।
तो इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो पानी हम उसी कटोरा से ऐड करेंगे जिसमें हमारे मसाले थे। तो ये बस थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे और इसे हम मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पे मसाले को हम अच्छे से भुनेंगे। तो ये हमारा मसाला भुनना स्टार्ट हो गया। तो इसे हम बहुत अच्छे से भुनेंगे पहले। तो गाइज ये हमारा मसाला भून करके बहुत ही अच्छे से रेडी हो गया है। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो टमाटर हमने ये दो टमाटर को घिस लिया है। घिस करके इसमें हम मिक्स करेंगे और उसके बाद इसमें हम नमक ऐड करेंगे। तो नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे, लेकिन इतना ध्यान रखेंगे कि हमारे पत्ते में भी नमक है। तो थोड़ा सा हम और ऐड कर लेते हैं। तो ये हमारा नमक हो गया। अब इन सभी को अच्छे से हम मिक्स करेंगे और भूनेंगे इसे भी। बहुत ही अच्छे से हम इसे भूनेंगे, लेकिन उससे पहले हम इसमें थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे, पाउडर। अगर ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको अगर पसंद है तो डालिए, नहीं तो आप इसे बिल्कुल ही स्किप कर दीजिएगा। लेकिन ये हम सिर्फ थोड़ा सा कलर के लिए डाल रहे हैं, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो ये छोटा चम्मच से एक चम्मच बस। तो ये हमारा हो गया काश्मीरी मिर्च। अब इसके बाद इस सभी मसालों को हम बहुत ही अच्छे से भुनेंगे, ढक करके ही हम इसे भुनेंगे। तो गाइज ये हमारा मसाला भून करके बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गया है। देखिए कितना अच्छा हमारा मसाला भुना है और ये बहुत ही अच्छा इसमें खुशबू भी आ रहा है। इसके बाद हम लगभग इसमें दो चम्मच इमली का पल्प डालेंगे, ज़्यादा नहीं, बस दो चम्मच। और उसके बाद इसे हम, इसे भूनना नहीं है, बस इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें अब पानी ऐड करेंगे। तो गाइज हम इसमें पानी जो है ना वो थोड़ा थोड़ा क्या अच्छा गर्म हमको पानी चाहिए इसके लिए। तो हमने ये पानी को गर्म कर लिया है। ये देखिए ये हमारा पानी गर्म है। अब इसमें हम डालेंगे। तो ये देखिए, तो पानी हम अपने जितना हमको ग्रेवी चाहिए होगा उतना हम इसमें पानी डालेंगे। लेकिन गाइज हमारा जो पत्ता है ना वो भी पानी को सोखेगा, तो सोखने के लिए हम इसे थोड़ा सा पानी तो डालना पड़ेगा। तो इसमें हम और पानी डाल देते हैं। तो ये हमने पानी डाल दिया और इसके बाद इसको हम अच्छे से मसाले को है पानी के साथ हम पकने देते हैं। तो गाइज ये हमारा जो ग्रेवी है देखिए कितना अच्छा बन करके रेडी हो गया है, बहुत ही अच्छे से पका है। तो ग्रेवी को हमने पूरे तीन मिनट पकने दिए हैं। तो ये मेरा जब उबाल इसमें आ गया था उसके बाद हमने इसे तीन मिनट पकाया है। तो अब इसके बाद हम इसमें अपना ये जो पीस है वो डाल देते हैं। तो इसे पीस डालने के बाद हमें ज़्यादा नहीं पकाना होता है, बस दो तीन मिनट इसे और हम पकाएंगे, दो मिनट, ज़्यादा नहीं। उसके बाद इसे हम बंद कर देंगे धनिया की पत्ती डाल करके। तो हम डाल देते हैं, हम सभी को एक बार में नहीं डालेंगे, जितना हमें खाना है उतना ही डालेंगे। फिर उसके बाद दूसरे दिन भी हम खा सकते हैं, इसलिए हम सभी को एक साथ नहीं डालेंगे। तो ये हमने डाल दिया। अब हम इसे थोड़ा सा इस तरह से हिला लेते हैं। और ये देखिए, बस ये जो इतना आपको ग्रेवी जो दिख रहा है ना, ये जैसे ही पत्ता पत्ता जो जैसे ही ऑब्जर्व करेगा ना ग्रेवी को, तो ये और ही थिक हो जाएगा। और इसका जो ग्रेवी है वो आपने जितना आपको पसंद होगा, पतला या गाढ़ा, आप कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो थोड़ा सा हम पतला बनाए हैं, खाने में बहुत मज़ा आता है। तो हम थोड़ा सा अपना फ्लेम को स्लो कर देते हैं ताकि ये अच्छे से पक जाए। तो ये लीजिए हमारा सब्जी बन गया है, लेकिन बस दो मिनट इसे और हम ढक करके पका लेते हैं। तो गाइज़ ये हमारी जो सब्जी है वो बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे थोड़ा सा इस तरह से हिला लेते हैं, हल्का सा, ये देखिए। तो इसके बाद हम इसमें धनिया की पत्ती डाल देते हैं। गाइज़ ये जो गाड़ी का आवाज़ आ रहा है ना, प्लीज़ इसे आप इग्नोर करिएगा। हमारा जो घर है ना, फ्लैट, वो एकदम रोड में है, तो इसका हम आवाज़ का बहुत कोशिश करते हैं कि आप तक ये आवाज़ ना पहुँचे, बट क्या करें, थोड़ा सा कभी-कभी ये लोग भी ना एकदम जैसे लगता है कि इंतज़ार करते रहते हैं हमारे कैमरा ऑन होने का। तो ये लीजिए हमारा सब्जी बन करके रेडी हो गया है। बहुत ही लाजवाब सब्जी बना है गाइस। ये देखिए जो हमारा जो ग्रेवी है ना, वो धीरे-धीरे कितना थिक होना शुरू हो गया है। तो जैसे जैसे ये पत्ता हमारा ऑब्जॉर्ब करेगा ना, ये ग्रेवी को सोखेगा अपने अंदर, वो वैसे वैसे ही हमारा ये जो ग्रेवी है वो थोड़ा-थोड़ा थिक होना शुरू हो जाएगा। तो अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और ये हमारी सब्जी बन करके रेडी हो गई है। आप इसे बनाइए, आपको बहुत मज़ा आएगा खाने में गाइस। और ये सब्जी ना आप एक बार अगर आप बना करके और ये तल के रख लीजिएगा ना, तो इसे आप दो दिन, तीन दिन, चार दिन आराम से इसे आप खा सकते हैं। बस सिर्फ आपको मसाला तैयार करना है और उसके बाद ये जो हमारा जो ये पीस होता है ना, उसे हम ग्रेवी में डाल देंगे। बस ये पीस हमारा रेडी है और जब भी हमको खाना होगा तो ग्रेवी तैयार करेंगे और उसमें इसको डाल देंगे। तो ये हम अपने पीस को हम रख लेते हैं, जब भी हमको खाने का मन होता है तो हम इस तरह से बना लेते हैं। बहुत ही लाजवाब लगता है, हमारे घर में तो सभी लोग बहुत पसंद करते हैं। अभी तो ये सूखा ही बहुत लोग खा लेंगे। तो चलिए हम आपसे फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.